गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके YouTube channel current GK with revision. Myself Rakesh Kumar. आज अपने बात करते हैं एट्थ जनवरी के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन की। सो, सबसे पहले बात करते हैं लास्ट वीडियो के रिवीजन की। फर्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे भारत में ब्रिटिश उच्चायुक्त नियुक्त किया गया? सो अलेक्जेंडर एलिस को अभी नियुक्त किया गया है। और इंडिया की तरफ से इंग्लैंड के अंदर जो हमारे उच्चायुक्त बने हुए वो गायत्री कुमारी जी है। फिर बात करते हैं किस राज्य सरकार के द्वारा भी हाल ही में वहाँ के युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए लॉन्च पैड योजना स्टार्ट की गई। सो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा बेसिकली ये स्टार्ट की गई है। जो भी चाइल्ड इंस्टीट्यूशन है जहाँ पर बच्चे रखे जाते हैं और जब वो 18 ईयर की ओल्ड प्राप्त करते हैं तो वहाँ से जब बाहर आएंगे तो वहाँ मध्य प्रदेश के जो महिला मंत्रालय है उसके द्वारा लगभग सिक्स लाख रुपीज़ का लोन उनको प्रोवाइड करवाया जाएगा और एक पर्टिकुलर जगह प्रोवाइड करवाई जाएगी जहाँ पर वो अपनी कोई कॉफ़ी शॉप या फिर अपना कंप्यूटर से रिलेटेड कोई कॉपिंग मशीन एटसेट्रा किसी कार्य को वो कर सकते हैं। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। हाल ही में किस देश ने गर्भपात को वैध बनाया है? सो अर्जेंटीना कंट्री के द्वारा इसको अभी वैध बनाया गया, इसके लिए वहां पर अभी प्रोटेस्ट भी हो रहे थे। फिर बात करते हैं अभी हाल ही में उपसेना प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सो राइट आंसर होगा लेफ्टिनेंट जनरल शांतु दयाल जी को भी लेफ्टिनेंट जनरल के रूप में उपसेना प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। फिर बात करते हैं टॉयकाथॉन 2021 और टॉयकाथॉन पोर्टल को अभी हाल ही में स्मृति ईरानी और रमेश पोखरियाल जी दोनों के द्वारा संयुक्त रूप से इसका उद्घाटन किया गया। फिर बात करते हैं विश्व अनाथ दिवस जो है सिक्स सिक्स्थ जनवरी को मनाया जाता है। फिर बात करते हैं भारत का पहला प्रवासी जो सेल है वो गुजरात राज्य के सूरत सिटी के अंदर ओपन हुआ है। वर्ल्ड बैंक के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के लिए भारत की जो जीडीपी दर है वो 5.4% रहने का अनुमान लगाया गया है। और यदि इसी तरह से 2021 की बात करते हैं तो वर्ल्ड बैंक के अनुसार जो फाइनेंशियल ईयर की जीडीपी रहने का अनुमान लगाया गया वो माइनस नाइन पॉइंट फोर परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया है। फिर बात करते हैं आज के वीडियो के फर्स्ट क्वेश्चन की। ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के अनुसार दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति अभी हाल ही में कौन बने हैं? सो Elon Musk जो कि टेस्ला कंपनी के मालिक हैं, उन वो जो है पर्टिकुलर दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बने हैं और उनकी जो नेटवर्थ है अभी one hundred ninety five billion dollars अभी प्रेजेंट टाइम में है। फिर बात करते हैं इस लिस्ट के अंदर जो सेकंड पोजीशन पे रहे हैं वो जेफ बेजोस रहे हैं और थर्ड पोजीशन पे जो रहे हैं वो माइक्रोसॉफ्ट के एलन जो है मालिक वो रहे हैं। फिर बात करते हैं बाकी के जो ऑप्शन हैं उनकी, जैसे जॉन शनशान की बात करते हैं तो ये एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति बने हैं और इस लिस्ट के अंदर ये सिक्स्थ नंबर पे रहे हैं। वर्ल्ड के सबसे अमीर व्यक्तियों की लिस्ट के अंदर ये सिक्स्थ नंबर पे है। और मुकेश अंबानी की बात करते हैं तो ये जो है एशिया के अंदर सेकंड पोजीशन पे सबसे अमीर व्यक्ति और वर्ल्ड के अकॉर्डिंग यदि बात करते हैं तो थर्टींथ नंबर पे ये पहुंच गए हैं। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने भारत के पहले फायर पार्क का उद्घाटन किया? सो Odisha के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया और इसके उद्घाटन करने के साथ साथ में वहाँ पे अग्नि सेवा समन नाम से एक वेब पोर्टल का उद्घाटन भी उनके द्वारा किया गया है। इसी तरह से यदि अपने बात करते हैं भारत का पहला राज्य है जिसने जिसने फायर सेफ्टी को ऑनलाइन किया है, उसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट्स में देंगे कि कौन सा राज्य है जिसने फर्स्ट टाइम या सबसे पहले फायर सेफ्टी को ऑनलाइन किया है, जिससे आप सर्टिफिकेशन ले सकते हैं। फिर बाकी के जो ऑप्शंस हैं उनकी बात करते हैं, जैसे केरला की बात करते हैं तो केरला के तिरुवनंतपुरम के जो निगम है उसकी महापौर बनी है, जो भारत की सबसे युवा आर्य राजेंद्र नाम से एक लड़की बनी है जो कि 21 ईयर ओल्ड गर्ल है। इसी तरह से मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ पे यहाँ के युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए एक लॉन्च पैड नाम से स्कीम स्टार्ट की गई। गोवा की यदि बात करते हैं तो यहाँ पर फिफ्टी फर्स्ट नंबर का जो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल है उसका आयोजन जनवरी के अंदर किया जाएगा। सो अपनों ने यहाँ पर बात की है Odisha के बारे में। सो बात करते हैं Odisha राज्य के बारे में। यहाँ पर आपको इंडिया का मैप शो किया गया है और ये वाला जो पोर्शन आपको दिखाया गया है Odisha का शो किया गया है। सो Odisha के साथ इंडिया के डिफरेंट स्टेट जैसे कि वेस्ट बंगाल हुआ, झारखंड हुआ, छत्तीसगढ़ हुआ और आंध्र प्रदेश हुआ, इन फोर स्टेट की बाउंड्री इसके साथ टच होती है। फिर बात करते हैं Odisha के बारे में। सो यहाँ के जो मुख्यमंत्री है, सॉरी सबसे पहले बात करते हैं यहाँ की कैपिटल की। सो भुवनेश्वर यहाँ की कैपिटल है और भुवनेश्वर पहली ऐसी सिटी बनी है इंडिया की जिसको I S O nine thousand two thousand fifteen nine thousand one का सर्टिफिकेशन मिला है। यहाँ के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक जी हैं, गवर्नर यहाँ के गणेशी लाल। फॉर्मेशन जो हुआ फर्स्ट अप्रैल 1936 को हुआ। यहाँ की जो हाईएस्ट पीक है वो देवमौली नाम से जानी जाती है। फेस्टिवल यहाँ का रथ यात्रा है और डांस यहाँ का घुमुरा डांस और रुख मार नाच और चाहू डांस यहाँ पे होते हैं। और जो घूमर डांस है वो पर्टिकुलर आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर बताएंगे कि वो कहाँ किस स्टेट से रिलेटेड है। फिर बात करते हैं कोणार्क का जो सन टेम्पल है वो यहीं पर प्रेजेंट है। इसी तरह से जो नेशनल पार्क है सिमलीपाल नेशनल पार्क और भितरकनिका नेशनल पार्क यहाँ पर प्रेजेंट है। विधानसभा की 147 सीट्स, लोकसभा की 21 और राज्यसभा की 10 सीट्स यहाँ पर प्रेजेंट है। उसके बाद अपने बात करते हैं करंट न्यूज ऑफ Odisha के बारे में। जो 2023 का हॉकी का जो मेंस वर्ल्ड कप होगा उसका आयोजन भारत के अंदर Odisha के अंदर किया जाएगा। इसी तरह से अंतर्राष्ट्रीय सैंड आर्ट फेस्टिवल और कोणार्क नृत्य फेस्टिवल के नाइन्थ एडिशन का आयोजन यहाँ पर किया गया। मछली से बने उत्पाद जो होते हैं आंगनवाड़ी के डाइट चार्ट में शामिल Odisha राज्य के द्वारा किए गए। राष्ट्रीय रग्बी टीम को 2023 तक स्पॉन्सर Odisha के द्वारा किया जाएगा।
सुजल मिशन यहाँ पर स्टार्ट किया गया। अमृत योजना में जो फर्स्ट पोजीशन रही वो Odisha की रही है। मधु बाबू पेंशन स्कीम यहाँ पर स्टार्ट की गई जिसके अंदर ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को शामिल किया गया। भूमिहीन किसानों के लिए बलराम योजना स्टार्ट की गई और 500 साल पुराना जो महामंदिर है वो यहाँ की महानदी के अंदर मिला है। इसी के साथ साथ जो Odisha का राज्य सॉन्ग है वंदे उत्कल, जो कि लक्ष्मीकांत महापात्रा जी के द्वारा लिखित है, उसको राज्य सॉन्ग का दर्जा मिला। और भारत का पहला जो सुनामी तैयार राज्य का जो दर्जा मिला है वो भी Odisha को मिला है। और ये जो नेलोसाई और वेंकटा रायपुर नाम से दो गांव हैं जो कि इससे पहले फर्स्ट पोजीशन पे रहे हैं, जो कि सुनामी तैयार राज्य के अंदर आए हैं। फिर मो विद्युत पोर्टल जो है Odisha सरकार के द्वारा बेसिकली स्टार्ट की गई। फिर बात करते हैं, यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं current GK with revision channel को सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन दिया हुआ है उसको भी आप प्रेस कीजिए। जैसे ही आप इसको प्रेस करेंगे तो मेरे द्वारा दी गई हर इन्फॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। भारत ने किस देश के साथ मिलकर अभी हाल ही में MRSM S A M medium range surface air missile जो वायु रक्षा प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? सो इसका राइट आंसर होगा Isarel कंट्री के साथ मिलकर इसका परीक्षण किया है। और इसको जो बनाया गया है वो डीआरडीओ और Isarel एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ के द्वारा पर्टिकुलर मिलकर बनाया गया है। ये जो मिसाइल बनाई गई है इसकी जो रेंज है वो 15 टू 70 किलोमीटर तक की है। अब अपने बात करते हैं डीआरडीओ की। सो फर्स्ट जनवरी 1958 को इसका डीआरडीओ को बनाया गया था, इस्टेब्लिशमेंट इसको हुआ था। और इसके जो अभी प्रेजेंट प्रेसिडेंट बने हुए हैं या फिर अध्यक्ष बने हुए हैं डॉक्टर जी सतीश रेड्डी जी बने हुए हैं और इनके अभी कार्यकाल को भी बढ़ाया गया है। फिर इसका हेडक्वार्टर जो है न्यू दिल्ली के अंदर प्रेजेंट है। सो अपनों ने यहाँ पर बात की Isarel कंट्री के बारे में। सो बात करते हैं Isarel की। सो यहाँ पर आपको मैप शो किया गया है, ये वाला जो पोर्शन है वो आपको Isarel का शो किया गया है। सो Isarel के साथ इसके जो इजिप्ट कंट्री है, जॉर्डन कंट्री है, सीरिया है और लेबनान, इनकी कंट्रीज़ की बाउंड्रीज़ के साथ टच होती है। इसी के साथ साथ जो मध्य सागर है, मेडिटेरियन सी, उसकी बाउंड्रीज़ के साथ टच होती है। डेड सागर भी यहाँ पर प्रेजेंट है। फिर बात करते हैं यहाँ की जो कैपिटल जेरूसलम में प्राइम मिनिस्टर जो है बेंजामिन नेतन्याहू जी बने हुए हैं, प्रेसिडेंट यहाँ के जो है रेविलिन रिविलिन बने हुए हैं और यहाँ की जो करेंसी है न्यू शेकेल नाम से चलती है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। एशिया प्रशांत में Google क्लाउड के प्रमुख के रूप में भी हाल ही में किसे नियुक्त किया गया? सो karan Bajwa जी को अभी हाल ही में नियुक्त किया गया है। और अभी karan Bajwa जी जो है बेसिकली भारत के जो Google क्लाउड है उसके प्रमुख बने हुए थे, अब इनको एशिया प्रशांत का बनाया गया है। इसके बाद ही अभी सिंगापुर के अंदर ट्रांसफ़र हो जाएंगे और 2021 के जो स्टार्टिंग से वहाँ पर ट्रांसफ़र हो जाएंगे। और ये जो Google India Google cloud India के भी प्रमुख के रूप में कार्य करेंगे जब तक कि नया प्रमुख यहाँ पर चयन नहीं कर लिया जाता। फिर बाकी के जो ऑप्शंस हैं उनके बात करते हैं, जैसे ज्ञानेंद्रो निगोमम की बात करते हैं तो ये हॉकी इंडिया के अध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं। तरुण कुमार जी की बात करते हैं तो एनसीसी के डीजी अभी चुने गए हैं। लेफ्टिनेंट जनरल शांतनु धायल की बात करते हैं तो ये अभी हाल ही में उपसेना प्रमुख नियुक्त किए गए हैं। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, किस केंद्र शासित प्रदेश में खेलो इंडिया आइस हॉकी टूर्नामेंट को अभी हाल ही में शुरू किया गया? सो लद्दाख जो केंद्र शासित प्रदेश है, यहाँ पर आपको मैप शो किया गया है। सो यहाँ पर जो खेलो इंडिया आइस हॉकी टूर्नामेंट को स्टार्ट किया गया है। फिर ये जो है पर्टिकुलर लद्दाख के kargil डिस्ट्रिक्ट के अंदर चिकतान नाम से एक पर्टिकुलर जगह है, वहाँ पर इसको स्टार्ट किया गया, जिसके अंदर थर्टीन टीम्स जो है पार्टिसिपेट करेगी, जिसके अंदर इलेवन टीम्स जो है मेंस की है और टू जो टीम्स है वो पर्टिकुलर वुमेंस की यहाँ पर प्रेजेंट होगी। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, अमेरिका का अगला जो अटॉर्नी जनरल है वो किसे नियुक्त किया गया? सो राइट आंसर होगा Merrick Garland को बेसिकली इसके लिए चयन किया गया है। जो अमेरिका के राष्ट्रपति है फोर्टी सिक्स नंबर के जो बिडेन, उनके द्वारा जो एक टीम बनाई जा रही है जिसके अंदर इनको शामिल किया गया है। इसी तरह से जो एसोसिएट अटॉर्नी जनरल है वो वनीता गुप्ता जी को सिलेक्ट किया गया। फिर बाकी के जो ऑप्शन है जैसे अलेक्जेंडर एलिस की बात करते हैं तो ये ब्रिटेन के भारत में उच्चायुक्त अभी सिलेक्ट किए गए हैं और के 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 वेणुगोपाल राव जो है पर्टिकुलर इंडिया के अटॉर्नी जनरल है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, इंडियाज़ सेवेंटी फर्स्ट ईयर टेस्ट द जर्नी टू ट्रायम्फ इन ऑस्ट्रेलिया शीर्षक जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? सो r. kaushik जी के द्वारा पर्टिकुलर ये पुस्तक लिखी गई है। r. kaushik एक सीनियर क्रिकेट प्लेयर थे। फिर बाकी के जो ऑप्शन है उनकी बात करते हैं, जैसे एन के सिंह की बात करते हैं तो इनके द्वारा portraits of power half a century of being at ring side नाम से एक पुस्तक लिखी गई है। इसी तरह से अपने बात करते हैं जो वैनान मास्टर क्लासेज है उसके जो पुस्तक के लेखक अल्फ्रेडो कोवेली है जो कि इटली के रहने वाले हैं। इसी तरह से अपने सबरीमाला विजयनन क्वेश्चन की बात करते हैं जो पुस्तक लिखी गई के एस विजयनाथ जी के द्वारा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, पुरुषों के टेस्ट मैच में पहली महिला अंपायर भी हाल में कौन बनी? सो राइट आंसर होगा क्लेयर पॉल्स को जो है पर्टिकुलर ये फीमेल अंपायर बनी है। ये जो अपनी अभी इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में थर्ड टेस्ट चल रहा है उसके बीच में ये फोर्थ अंपायर की भूमिका निभा रही है। इसी तरह से जो वनडे के अंदर पहली महिला अंपायर बनी थी वो भी यही बनी थी। ये जो मेंस के वनडे के अंदर पहली महिला अंपायर भी यही बनी हुई है। फिर बाकी के जो ऑप्शंस हैं उनकी बात करते हैं, जैसे कि एलिस पेरी की बात करते हैं तो एलिस पेरी बेसिकली ऑस्ट्रेलिया की एक क्रिकेट प्लेयर है और आईसीसी के जितने भी अवार्ड्स हैं सभी इनको प्रोवाइड करवाए गए। फिर लीशा स्थालकर की बात करते हैं तो ये ऑस्ट्रेलिया की एक फॉर्मर क्रिकेटर है जिनको भी आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया। इनके साथ साथ जैक कालिस और पाकिस्तान के जो जहर अब्बास जी हैं उनको शामिल किया गया। फिर बात करते हैं लूसी ब्रांज जिनको FIFA women's best player award से सम्मानित किया गया जो कि इंग्लैंड की रहने वाली है। सो ये था आज का वीडियो। अब अपने बात करते हैं लास्ट वीडियोज़ के रिवीजन की। So Jammu and कश, Jammu Kashmir and Ladakh high court के मुख्य न्यायाधीश के रूप में पंकज मित्तल जी को चुना गया। भारत के फिफ्टी फर्स्टवें इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के ज्यूरी के प्रमुख के रूप में पैब्लो सेशर जो कि अर्जेंटीना के हैं और वहाँ के एक फिल्म डायरेक्टर है उनको चुना गया है। मलाला यूसुफजई जो छात्रवृत्ति अधिनियम है वो यूएसए कंट्री के द्वारा भी हाल ही में पारित किया गया और इसके ऊपर अभी वहाँ के जो फोर्टी फिफ्थ नंबर के प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप उनके साइन अभी बाकी हैं। जैसे ये साइन होंगे तो वहाँ पर एक ये कानून का रूप ले लेगा। फिर बात करते हैं ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के नए अध्यक्ष के रूप में संजय कुमार जी को, संजय कपूर जी है उनको चयन किया गया और सेक्रेटरी के रूप में भरत सिंह चौहान जी को सिलेक्ट किया गया है। एआईसीएफ का जो मुख्यालय है वो चेन्नई के अंदर प्रेजेंट है, जो जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम है उसके अंदर। फिर बात करते हैं कोची मंगलुरु गेल गैस पाइपलाइन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा गया। नए साल के दिन सबसे अधिक पैदा होने वाले बच्चों की सबसे अधिक संख्या इंडिया के अंदर रही जो कि अराउंड सिक्सटी थाउजेंड के पास रही है। फिर बात करते हैं बजाज ऑटो जो कंपनी है दुनिया की या विश्व की सबसे बड़ी दोपहिया मूल्यवान कंपनी बनी है। फिर आईडीबीआई बैंक के द्वारा भी हाल ही में सेविंग अकाउंट्स को खोलने के लिए केवाईसी की सुविधा स्टार्ट की गई। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। पंडित दीनदयाल उपाध्याय दूरसंचार कौशल उत्कृष्टता पुरस्कार से अभी हाल ही में श्रीनिवासन कर्णम और सुप्रभात कार को बेसिकली इसके लिए चयन किया गया। किस राज्य ने एक विशेष अभियान विरासत स्टार्ट किया? उत्तर प्रदेश के द्वारा। BBC sports personality of the year 2020 के लिए लेविस हैमिल्टन को चुना गया। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा भारत की पहली पवन सुरंग परीक्षण सुविधा का आरंभ जो है वो तेलंगाना के द्वारा तेलंगाना में किया गया। Vajpayee the years that change India पुस्तक के लेखक जो है शक्ति सिन्हा जी हैं। अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस जो है ट्वेंटी दिसंबर को मनाया गया। विद्युत क्षेत्र में कौशल विकास के लिए पहले उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन जो है वो राजकुमार सिंह जी के द्वारा हरियाणा के गुरुग्राम में किया गया। फिर बात करते हैं खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में जो है टोटल फोर गेम्स को अभी इंक्लूड किया गया। जैसे इनको इंक्लूड किया गया है तो टोटल 20 गेम्स की संख्या हो चुकी है। ये जो गेम्स है जैसे थांगता जो है मणिपुर का गेम है इसको इसके अंदर शामिल किया गया। मलखम जो है पर्टिकुलर अपने एमपी का गेम है और यहाँ पे गटक जो है जी ए टी ए के गतक जो है पंजाब का एक गेम है और कालारीपायतु जो कि केरला का एक गेम है। इन फोर गेम्स को अब इसके अंदर इंक्लूड किया गया है। फिर बात करते हैं, ये था आज का वीडियो। पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं current GK with revision channel को सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन दिया उसको प्रेस कीजिए यहाँ पर जो फोटो ऑफ द कैंडिडेट दिखाया गया, यहाँ पर उस पर्सन का फ़ोटो या कैंडिडेट का फ़ोटो पब्लिश किया जाएगा जिस जो भी पर्सन आज के क्वेश्चंस का आंसर मुझे कमेंट्स में देगा। यहाँ पर जो ये टेबल दिखाई गई है क्वेश्चन एंड आंसर की, आज के क्वेश्चंस के आंसर की है। At the last, thanks for watching, thank you, thank you so much.